घर से शुरू होगा एकदम छोटा स्केल में बड़ा बिजनेस, बेशक मसाला का बिजनेस, और अर्निंग होगा दुगना। अर्निंग बढ़ाने के लिए ये वीडियो को हम बना रहे हैं। ये सब माल हम खरीदते हैं जिस जगह से, उस जगह के बारे में तो हमने हर वीडियो में बता दिए हैं, लेकिन अब ऐसा कुछ आप लोगों को बताएंगे जिस तरह से हमने चार साल में इंडिया के हर एक कोने से माल को ख़रीद के बेच रहा हूँ, आप लोग भी उसी टिप्स को फॉलो करके अच्छा खासा अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। इसके बारे में बताएंगे। उससे पहले हम बता देते हैं कि मेरा नाम है जय कृष्ण कुमार और आप लोग देख रहे हैं MBM BUSINESS YouTube channel. तो अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा और काम का लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देता रहूं। आपने शुरू में जो देखा वो है कच्ची इलायची और ये उसको सुखा के इस तरह से बनता है। इसके बाद इसको सॉर्टिंग क्लीनिंग ऐसा होता है, लेकिन बात ये नहीं है, बात है कि प्रॉफिट। देखिए इलायची का बिजनेस हो या मसाले का बिजनेस हो, इसमें आप कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं ये बहुत ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि ये बिजनेस में मिनिमम इन्वेस्ट पच्चीस से पचास हज़ार रुपया करना ही पड़ेगा। और इसको आप बहुत ही मतलब छोटा से पाँच रुपया दस रुपया का पैकिंग करके आप इसको मार्केट में बहुत ज़्यादा सेल कर सकते हो। शुरुआत में हमने इस तरह से काम किया था, फिर धीरे धीरे इसको आ, मतलब सेल जैसे जैसे बढ़ा है वैसे वैसे हम इसको गोटा के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिए हैं और धीरे धीरे पैकिंग करना बंद कर दिए हैं। आप लोग भी इस तरह से कर सकते हैं। ये देखिए हमारे घर में ड्राई फ्रूट का भी बहुत सारा पैकिंग होता है, जैसे काजू हो गया, किशमिश हो गया, बादाम हो गया और भी कुछ कुछ आइटम है। इस तरह से पैकिंग करके हम उनको मार्केट में सेल आउट करते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा होता है। हमारा ये वाइफ है, ये भी काम करता है और काम करने के वजह से अर्निंग का जो सोर्स है वो और भी थोड़ा बढ़ जाता है और साथ में रह के काम करता है और अच्छा क्वालिटी का माल, क्योंकि लेबर कॉस्ट हमारा बहुत कम हो जाता है, इसके वजह से अच्छा माल मैं मार्केट में सेल कर पाता हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा सेल कर पाता हूँ। तो आप लोग भी कोशिश करो, मेरा देखने से नहीं होगा, आपको करना पड़ेगा। जब तक आप करोगे नहीं तब तक आप समझोगे नहीं। कोई लाख समझाए लेकिन आपको सही बात तब तक समझ में नहीं आएगा जब तक आप खुद से नहीं करोगे। मेरे को भी लगा था, लेकिन जब इस फील्ड में मैं उतरा, पहले मैं गोटारी का फार्म कर रहा था, उसमें काफ़ी सारा लॉस हो गया, फिर इस फील्ड में आया। उससे भी पहले मैं नौकरी करता था, इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में फिटर का। ये देखिए, ये वेनिला, ये किसको किसको पता है वो थोड़ा कमेंट करके बताइए, और जिसको पता नहीं वो भी कमेंट करके बताइए। ये पता था, ये हरे इलायची, ये सब मसाला जो आप लोग देख रहे हैं सारा लेकिन केरला का है। अभी पहले मैं इलेक्ट्रिक मतलब पावर प्लांट, स्टील प्लांट ये सब में काम करता था, फिर घर आया, फिर बकरी फार्म किया यूट्यूब देख के। तो यूट्यूब में जो भी इंफॉर्मेशन मिला था एकदम हंड्रेड परसेंट गलत इन्फॉर्मेशन मिला था। इसीलिए मैं फिर यूट्यूब चैनल भी बनाया ताकि आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन दे सकूं। अरे कुछ आदमी को, एक परसेंट आदमी को भी काम आया तो हमारा वीडियो देखने के बाद तब भी कुछ तो अच्छा होगा। और मसाला मार्केट के बारे में बताता हूँ, हर ही वीडियो में बताया हूँ। मसाला मार्केट देखिए, अगर आप लोग छोटा क्वांटिटी में ख़रीद सकते हैं, ख़रीदना चाहते हैं तो सबसे बड़ा मार्केट है दिल्ली। दिल्ली खड़ी बबली मार्केट मसाला और ड्राई फ्रूट का सबसे बड़ा मार्केट। उसका भी मैं वीडियो कुछ ही दिनों में ला रहा हूँ, उसका मैं ऑलरेडी वहाँ पे गया था, उसका पूरा डिटेल्स में वीडियो आप लोगों को दे दूँगा। और अगर बहुत ज़्यादा बड़ा स्केल में आप ख़रीदना चाहते हैं तो उसका मार्केट है केरला। केरला में कुछ ही आइटम मिलता है। उससे पहले एक चीज़ बता दूँ, ये जो पौधा पेड़ आप देख रहे हैं ये है ब्लैक पेपर, यानी कि काला मरीच का पेड़ है। इस तरह से ये फलता है, फिर पकने के बाद जनवरी फरवरी में नया फसल आता है। लेकिन इस साल बहुत फसल कम हुआ है, रेट बढ़ने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। जिस तरह से रेट ऑलरेडी बढ़ा हुआ है, हो सकता है कि और भी थोड़ा बढ़ जाए। तो आप लोग अगर शुरू करना चाहते हैं तो क्वांटिटी अभी अगर स्टॉक करेंगे, लेकिन अभी स्टॉक करने से थोड़ा बहुत तो मार्केट गिरेगा। जनवरी की फरवरी मार्च से इसका फिर पिकअप ले सकता है। अभी नीचे डाउन होने का चांसेस ही ज़्यादा है। और मैं इंडिया का सब बड़ा बड़ा मार्केट घूमा हूँ, जैसे दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता तो हमारा घर में ही घर ही है। उसके बाद आपका गुजरात, राजस्थान, जहाँ पे जीरा, मूंगरी, मेथी, काला जीरा, हर एक मसाला का अलग अलग मतलब मेन जो जगह मंडी है वो सब जगह आप लोगों को देखा। शुरुआत में देखिए इस तरह से माल मेरा आता था, अभी ये घर पूरा भर गया है। ये गुलाब पानी, केवड़ा पानी, ये सब है, ये मीठा अतर है और इस तरह से इलायची है। इस तरह से काम को धीरे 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 करके बढ़ा बढ़ा के अभी हमारा एक से डेढ़ टन करके मोटा मोटी इलायची आता है, अढ़ाई तीन टन लौंग आता है, गोल ब्लैक पेपर आता है, साढ़े चार पाँच टन आता है। इस तरह से धीरे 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 करके क्वांटिटी को बढ़ाया हूँ। आप लोग भी शुरुआत कम से कम, मतलब मैं दस दस किलो सब आइटम को लेके काम को शुरू किया था। फिर अभी ऐसा है कि इस तरह से माल आ रहा है, एकदम मुकाम से आ रहा है और इसके वजह से सेल भी ज़्यादा हो रहा है। आप लोग भी कर सकते हैं सेल। अगर हौसला आप लोग करेंगे और वीडियो देखेंगे, फिर इस वीडियो के बाद दूसरा वीडियो देखेंगे, फिर तीसरा वीडियो देखेंगे, तो हर एक वीडियो में अलग अलग आपको जो आइडिया लगे सही लगे। हाँ, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मसाला का ही बिजनेस करो, कुछ भी करो जो आपको सही लगे। दस वीडियो वीडियो देख के टाइम बर्बाद मत करो। जिस लाइन में आपको उतरना है उसी लाइन का वीडियो आप देखो, आपको कुछ ना कुछ तो नॉलेज होगा ही। लेकिन शुरुआत में मशीन वशीन खरीद के कुछ भी काम चालू करने से पहले दस बार सोच लेना, उसी प्रोडक्ट को जो मशीन लेके बना रहा है, खास करके जैसे दोना पत्तल का बिजनेस, वो बहुत ही ज़्यादा लॉसेबल बिजनेस है दोनों पत्तल का। जितना में आप प्रोडक्शन करोगे उससे बहुत कम रेट में मार्केट में मिल रहा है, क्योंकि वो लोग पेपर मिल का मिल से लेकर के ऑलरेडी जो रॉ मटेरियल है खुद का सेटअप बना के कर रहे हैं, उनके साथ आप कभी भी नहीं कंपटीशन में आ सकते हैं। तो वो उस तरह का पेपर प्लेट, पेपर कप, इस तरह से का बिजनेस करने से पहले एक बार मार्केट स्टडी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं भी शुरू में इस तरह का काम करने के लिए सोचा था, लेकिन उसमें बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट होने का चांस नहीं है। हो सकता है किसी किसी जगह में थोड़ा बहुत चलेगा, लेकिन चलेगा तब भी उसमें उतना मतलब ज़्यादा प्रॉफिट नहीं होगा। मेन उन लोगों का यूट्यूब में मेन धंधा ही है कि वीडियो बना के बिजनेस को प्रमोट करके वहाँ से पैसा मिलता है वीडियो बनाने का। मेरे को खुद मालूम है, मैंने भी छोटा मोटा यूट्यूब चैनल चला रहा हूँ और इस तरह से एक दो ऑफ़र हमें भी आया था छोटा मोटा, लेकिन मिलता है। तो इस तरह से आप लोग सावधान हो जाइए। देखिए आप बाद में ले सकते हैं, जब आप मार्केट में मार्केटिंग आपका सही हो जाएगा तब आप खुद ही जान जाओगे कि ये लेना नहीं है। शुरू में ही मुश्किल होता है क्योंकि आज सबको जानकारी नहीं रहता है ना। उस तरह का आप अगर कोई खरा मसाला पिसाई करना चाहते हैं तब भी उसको आप पाउडर किसी से जो भी आपको लोकल एरिया में या चाहे कहीं दूर से पाउडर पिसा हुआ मिल रहा है उसको लेके आप शुरुआत कर दो। फिर धीरे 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 मार्केटिंग जब आपका सही हो जाए तब आप उसमें घुस सकते हैं। शुरू में कभी भी मत घुसिएगा क्योंकि पाउडर में तो और ज़्यादा रिस्क है। पाउडर कुछ।